Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों आज मैं स्टॉक लेके आया हूं आप लोगों के लिए Indiabulls housing finance limited. आज मैं आप सभी को Indiabulls housing finance limited के ऊपर फिर से एंट्री लेवल्स बताने वाला हूं। देखिए दोस्तों, एग्जिट लेवल्स तो अभी ये टच नहीं हुआ है, पर एंट्री करने के लिए हम लोगों को फिर से चांस दे रहा है कि इसके अंदर हम लोग एंट्री करें। देखिए वो एंट्री लेवल्स आप लोगों को मैं बहुत पहले समझा चुका हूँ, आज के वीडियो में आप लोगों को समझा दूंगा दोस्तों कि वो एंट्री लेवल्स कैसे होंगे, कौन से लेवल पे होंगे और स्टॉक नीचे जाता हुआ देख के हम लोग स्टॉक के अंदर कैसे एवरेज करें वो आप लोगों को बता देता हूँ। और मेरे तरफ से छोटा सा आप लोगों के लिए हम्बल रिक्वेस्ट है दोस्तों, कौन से भी न्यूज़ पे डिपेंड करके मत चलिए, क्योंकि न्यूज़ ऐसे होते हैं दोस्तों, आप स्टॉक को नीचे गिराना है तो देखिए गुड न्यूज़ बैड न्यूज़ होगा, स्टॉक को ऊपर जाना है तो गुड न्यूज़ होगा। देखिए कभी भी स्टॉक के अंदर ओवर बाइंग होता है तो ऊपर जाना ही है, ओवर सेलिंग होता है तो नीचे जाना ही है। ज़्यादातर लोगों को एक छोटा सा ट्रिक पता नहीं हो कि न्यूज़ पे डिपेंड करके स्टॉक को बाई एंड सेल करते हैं दोस्तों। अभी भी आप लोगों को बता रहा हूँ, मेरे तरफ से हम्बल रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि न्यूज़ पे डिपेंड करके स्टॉक को बाई सेल मत करिए, क्योंकि देखिए आप ज़्यादातर लोग दोस्तों स्टॉक और न्यूज़ देख के ही बस इसके अंदर प्री मार्केट के अंदर, अभी मार्केट भी चालू नहीं होता है दोस्तों, प्री मार्केट के अंदर ही उसको न्यूज़ देख के गुड न्यूज़ आए तो बाइंग पे रख देते हैं, बैड न्यूज़ आए तो सेलिंग पे रख देते हैं। वो स्टॉक क्या करेगा, हम लोगों की उस दिन काटेगा, बहुत बहुत ज़ोर से काटेगा, ऐसा काटेगा हम लोग स्टॉक मार्केट से एग्जिट ही हो जाएंगे कि चलो भाई चलो बहुत हो गया है, बहुत पैसे गवा लेंगे। देखिए दोस्तों ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि चार्ट एनालिसिस समझ में नहीं आता है। एक पाँच मिनट या दो मिनट के लिए चार्ट निकाल के नहीं देखते हैं, आरएसआई पता नहीं होता है, मैक्ड पता नहीं होता है। इसके लिए स्टॉक मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादातर लोग नुकसान होते हैं दोस्तों। देखिए आप घबराइए मत, मैं हूं दोस्तों आपका दोस्त, दोस्तों का दोस्त, यारों का यार मोहम्मद सोहेल। आप लोगों को चार्ट एनालिसिस कैसे करें, चार्ट में लर्निंग कैसे करें, कैसे पोजीशंस देख के इसके अंदर बाइंग सेलिंग आएगा, आपको आगे चल के वीडियो में बता दूंगा। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों स्टॉक अभी भी बाइंग अपॉर्चुनिटी पे ही है। देखिए आप लोगों को मैं Indiabulls housing finance पे बहुत नीचे लेवल से टारगेट्स दे के आ, देते आ रहा हूँ। देखिए ऊपर लेवल तक भी वो पूरे टारगेट्स अचीव हो गए हैं। ऊपर लेवल पे टारगेट अचीव होने के बाद आप लोगों को मैं टारगेट नहीं बताया था, एग्जिट बताया था, क्योंकि स्टॉक रिवर्सल जाने वाला था। आप देख सकते हैं स्टॉक रिवर्सल भी ले लिया है, पिछले दो तीन हफ्तों से रिवर्सल में ही है। आप लोगों को मैं बाइंग का अपॉर्चुनिटी दे रहा था दो सौ बीस, दो 210 लेवल के नीचे। देखिए अगर आप 220 के लेवल के नीचे आज के दिन भी मेरे कहने पे बाइंग कर रहे हैं तो रुकिए रुकिए, इसके अंदर हम लोगों को एग्जिट लेवल्स आने वाले हैं। वो एग्जिट लेवल्स क्या होंगे, कैसे होंगे, वो आप लोगों को चार्ट एनालिसिस करते हुए समझा दूँगा। आप लोगों को स्टॉक लर्निंग देते हुए कि चार्ट एनालिसिस कैसे करें। चलिए मैं आ जाता हूँ मूवमेंट पे बात करने के लिए। आज का दिन है ट्वेंटी फोर्थ जुलाई 2020, आज का डे है फ्राइडे। Indiabulls का क्लोजिंग प्राइस है दोस्तों 216.10 पैसा। आज इसका डे हाई है 225.75 पैसा एंड डे लो है दोस्तों 214.00 पैसा। देखिए 214 से लेकर 225 तक का सफर, सफ़र बहुत अच्छा था, पर सफ़र दोस्तों डाउन ट्रेंड का था। इसके लिए हम लोगों को बाइंग अपॉर्चुनिटी फिर से दे रहा है। देखिए स्टॉक कभी भी बाइंग और सेलिंग के लिए बोलता है तो हम लोग बाइंग और सेलिंग कर लेना चाहिए। अब आप बोलेंगे कि स्टॉक कैसे बोलेगा, स्टॉक चार्ट एनालिसिस की तरफ से बोलेगा कि आप मुझे बाई करो, मुझे बाई करो, मुझे सेल करो, मुझे सेल करो। बस ये पता नहीं होता है, ज़्यादातर स्टॉक जो ट्रेड करते हैं उसे पता नहीं हो कि ही नुकसान होते हैं दोस्तों। आप लोगों को मैं नुकसान नहीं होने के लिए कहता हूँ, स्टॉक नीचे जाता हुआ भी देख के एग्जिट मत करिए। बस इसके अंदर आप हेजिंग या एवरेज करते हुए चलिए। वो कौन से प्राइस पे करे, कौन से लेवल पे करे, वो भी आप लोगों को मेरे वीडियोस में समझाते आ रहा हूँ, आगे चल के भी समझाऊंगा, आपके साथ रहूँगा दोस्तों मैं, क्योंकि आप लोग नुकसान नहीं होना चाहिए। जो स्टॉक मार्केट को गलत कहते हैं, देखिए वो लोग मुंह पे हाथ लगा लेना चाहिए, फिंगर ऑन योर लिप्स। इसके लिए मैं चार्ट एनालिसिस ऐसे बताता हूँ कि आप लोग भी सीखे और जो जो स्टॉक मार्केट अंदर एंट्री हो रहे हैं वो लोगों को भी अच्छा सा अच्छा लर्निंग मिले। इसके लिए मैं आप लोगों को अच्छा सा अच्छा चार्ट एनालिसिस करके बताता हूँ। ऐसा नहीं बोलना चाहिए कि आप लोग भी ऐसा नहीं बोलना चाहिए कि स्टॉक मार्केट के अंदर पैसा जाता है। दोस्तों स्टॉक मार्केट के अंदर ही अच्छा सा अच्छा पैसा बनता है मेरे तरफ से, क्योंकि मुझे हर चीज़ पता है स्टॉक मार्केट के बारे में, यानी चार्ट एनालिसिस, कैंडल एनालिसिस, और आप लोगों को वो कैसे करें वो भी अपने वीडियोस में आप लोगों को मैं बताते आ रहा हूँ, बताते ही रहूँगा। दोस्तों जब मैं आपको टारगेट्स दिया था, टारगेट्स इधर अचीव हो गए थे, उसके बाद भी आप लोगों को बता रहा था दोस्तों स्टॉक रिवर्सल जाएगा, रिवर्सल जाएगा, रिवर्सल ही जाएगा। आप देख सकते हैं स्टॉक कितना रिवर्सल गया था, हम लोगों को 205, 206 लेवल के पास दिखा था। उसके बाद आप लोगों को मैं बाइंग का अपॉर्चुनिटी दिया था। देखिए ये 236 के नज़दीक जाके रिवर्सल हुआ है, 240 तक नहीं गया है। उसके बाद भी रिवर्सल होके आज के दिन हम लोगों को 215, 216, 214 के पास भी स्टॉक बाइंग के लिए ही कह रहा है दोस्तों। अगर आप स्विंग ट्रेड करना चाहते हो तो ये वाला आप लोग ऐसे लेके चल सकते हैं, कल के दिन ये ऐसे ऊपर जाते हुए दिखेगा। और आप लोगों को छोटा सा बात बताना चाहता हूँ, जो इधर ओवर बाइंग हो रहा था आरएसआई के अंदर, अभी भी ओवर बाइंग ही हो रहा है दोस्तों। अगर आप एवरेज मूवमेंट लेके चलेंगे तो एक दिन इसके अंदर ऐसा मूवमेंट आएगा, डायरेक्ट टारगेट ये 250 तोड़ेगा 270 तोड़ेगा 290 भी तोड़ेगा दोस्तों। 400 के लेवल तक भी ये स्टॉक जा सकता है। आप लोगों को मैं आज के वीडियो में बता रहा हूँ और पहले से भी बताते आ रहा हूँ। इसके अंदर अगर लॉन्ग टर्म के रुक, लिए रुकना चाहते हैं तो 370 390 तक भी रुक सकते हैं आप लोग, या 400 लेवल पे भी एग्जिट हो जा सकते हैं। अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए रुक रहे हैं दोस्तों, इसके अंदर जो जो लेवल्स मैं आपको दे रहा हूँ वो लेवल्स लेवल्स ले, लेते चलिए, प्रॉफिट बनाते चलिए अपने पोर्टफोलियो में। और देखिए कभी भी मैं आपको 240 टारगेट दूंगा, 270 टारगेट दूंगा, 290 भी टारगेट दूंगा, कोई से भी टारगेट दूंगा, वो टारगेट अचीव होने के बाद स्टॉक पक्का रिवर्सल होगा दोस्तों। ये भी बता रहा हूँ आप लोगों को, टारगेट बताने के बाद स्टॉक रिवर्सल होगा ही होगा, क्योंकि उसका एक्सपैंड होने का, यानी एक स्प्रिंग, एक एग्जांपल के तौर पे बोल रहा हूँ दोस्तों, कोई सा भी एक स्प्रिंग ले लीजिए आप, फिर खींचते हैं तो वो नज़दीकी आके उधर ही उधर फ्लक्चुएट होता है। स्टॉक भी वैसा ही दोस्तों, कितना भी ऊपर जाए, कितना भी ऊपर जाए, फिर से वही लेवल के पास आके रुकता है। ये देखिए बेसिक एग्जाम्पल दे दिया हूँ आप लोगों को। अब आप लोगों को मैं चार्ट एनालिसिस करके समझा दूंगा। देख लीजिए, no movement with no price action हम लोगों को कितने दिन के लिए होना चाहिए, तीन या चार दिन के लिए, क्योंकि इसके अंदर देख लीजिए no movement with no price action, हम लोगों को अपर मूवमेंट, इधर फिर से no movement with no price action चालू हो गया है, फिर से अपर मूवमेंट बनेगा तो 230 का नहीं बनेगा, 240 का ही बनेगा। अगर ये बनेगा तो भी एक या दो हफ्ते में बनेगा। इसके लिए स्टॉक के अंदर होल्ड करके चलिए, बाकी लोगों के जैसा एग्जिट मत करिए। स्टॉक नीचे जाता हुआ भी दिखा तो आप लोगों को आपके कैपिटल के हिसाब से दोस्तों मैं स्टार्टिंग से बता दे रहा हूँ, चार रुपये से भी आप एवरेज कर सकते हैं, सात रुपये से एवरेज कर सकते हैं, नौ रुपये से एवरेज कर सकते हैं, बारह रुपये के हिसाब से भी आप स्टॉक को एवरेज करके चलिए। क्योंकि इसके हिसाब से देखिए दोस्तों, आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप 200 लेवल पे आप बाई कर चुके हैं, बस एग्जाम्पल के तौर पे बोल रहा हूँ, 200 लेवल पे आप बाई कर चुके हैं तो 196 में बाई करिए, यानी चार रुपये का डिफरेंस। अब 200 लेवल पे ही है, आप 193 पे करिए बाई, फिर से सात रुपये का डिफरेंस। अब नौ रुपये का डिफरेंस यानी 191 पे, आप बारह रुपये का डिफरेंस 177 या 178 पे भी आप लोग स्टॉक को एवरेज कर सकते हैं आपके कैपिटल के हिसाब से दोस्तों। पर एग्जिट मत करिए, ज़बरदस्त स्टॉक है हम लोगों को ट्रेड करने के लिए। आपको अभी बता रहा हूँ, बार बार बता रहा हूँ दोस्तों, no exit, no exit, only entry in Indiabulls housing finance limited. ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, जाइए लिंक को हिट करिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए।
दोस्तों पहले पहले अब आप क्या कर लीजिए, टारगेट्स का स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। अब ये टारगेट जो मैं निकाला हूँ ट्वेंटी सेवन्थ जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी मंडे के लिए निकाला हूँ। अब देखिए दोस्तों, इसके अंदर पेपर वर्क भी कर सकते हैं। कल मंडे के दिन बाइंग पोजीशन बनाए, सेलिंग पोजीशन बनाए, देख लीजिए। देखिए जो मैं आपको टारगेट्स दे रहा हूँ वो अचीव हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, देख लीजिए। और स्टॉप लॉस अचीव हो रहा है तो भी कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट्स अचीव हो रहे हैं तो भी कितना कम प्रॉफिट हो रहा है। आप पेपर वर्क करने से आप लोगों को समझ में आ जाएगा। अभी भी आप लोगों को बोल रहा हूँ स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए दोस्तों। और एक बात छोटी सी है दोस्तों, अगर आप मेरे टारगेट्स पे भी नहीं, कौन से स्टॉक पे भी आप ट्रेड कर रहे हैं तो दोस्तों आप एक कांस्टेंट लेवल पे बाई कर रहे हैं तो कांस्टेंट टारगेट लगा लीजिए और स्टॉप लॉस लगा के चलिए। स्टॉक ऊपर जाता हुआ दिखाए, नीचे जाता हुआ दिखाए तो स्टॉप लॉस मॉडिफाई मत करिए, टारगेट मॉडिफाई मत करिए दोस्तों। अगर स्टॉक ऊपर जाता हुआ दिखाए, आप 222 पे टारगेट लगाएं, आप 222 नहीं लगा के 225 पे डायरेक्ट टारगेट लगाएंगे तो भी दोस्तों 222 तो अचीव हो जाएगा, पर इधर आप ऑर्डर को मॉडिफाई कर चुके हैं, इसके लिए 224 को जाके भी रिवर्सल हो सकता है, आपको प्रॉफिट नहीं होगा। इसके लिए अगर आप बाइंग कर रहे हैं, सेलिंग कर रहे हैं, टारगेट्स पे ठहरिए, टारगेट्स को मॉडिफाई मत करिए, स्टॉप लॉस को भी मॉडिफाई मत करिए दोस्तों, ऐसा करने से नुकसान होता है।